है अग्याओ है है लोगाइश मैं हूँ वी के सौगत करता हूँ आपका एक नए दिन में एक नए सफर के साथ आज है 22 जनवरी और आज हम एक्स्प्लोर करने वाले हैं इंडिया का ही नहीं बल्की एशिया के सबसे बड़े पार्क को कि उत्र प्रदेश की राइधानी लख्यों के गुंति नगर में बना हुआ यह जनिश्वर मिस्रा पार्क तीफू शेत्तर एकड की छेत्रफल में फैला हुआ है और यह एरिया इस पार्क को इंडिया का ही नहीं बल्की एशिया का सबसे बड़ा पार्क बना देता है करोड की लागत से बना हुआ है पार्क भारत के पूर्व रक्षब मंत्री श्री मुलायम सिंग यादव जी का सबना था और इस पार्क की निव उत्तर प्रदेश के पूर्मुख मंत्री श्री अखलेश आदव जी ने सन 2012 में रखी थी आप यह जो है यह जो है मैं दोटेश पर्फोनिक फाइटर जेट्स यह फाइटर यह दो हजार एक फुक पच्टर किलो मीटर प्रिटी घंटे की रफ्तार से उड़ान भर सकता है और उनिश्युकतर की युद्ध में भी यह फाइटर प्रेंट सामिल किया गया था और उसके बाद जो कारगिल का उद्ध हुआ था उसमें भी इस स्वाइटर प्लेन ने विजय दिलाई थी इना हुरिया इस पार्क में कुल साथ गेट है और मैंने इंटर किया है गेट नबर दो से गेट नबर दो से बिलकुल ठीक सामने है यहां पर लोगिया जी की एक स्टेचू और उनके अगल बगल में एक आर्टिफीसियल लेख है तो यहां पर तुसरु पता ही और इसके अलाबा अभी मैं जा रहा हूं गेट नंबर चार पर गेट नंबर चार पर यहां साइकल मिलती है रेंट पर तो वह देखता हूं कि र यहां सारी उठा लेगे हैं लोगों ने आज है बाइस जन्वरी और आज जनुसर मिस्टर जी की गेराइब भी पूनिती थी है जिस वजए से इस पार्क में जो एंट्रेंस का टिकेट लगता है 10 रुपाय वह भी फिरी था और इसके अलाबा यहां पर नर्सरी बगेरा में या कहीं पर भी जाने का जो टिकेट चार्ज लगता है वो भी यहां पर आज पूरी तरह से फ्री है यहां का गेट नंबर चार और यहां से एक साइकल लेता हूं फिर पूरा पार्क को जल्देली घूंके खबर करता हूं तो फाइनली हमें हमारी धन्नो में लगई है चलाने में अच्छा लग रहा है लगन बहुत दिन बाद चलाई है तो चलाई नहीं जा रही और दूसरा भी साइकल भी बहुत चोटी है मट अच्छी चल रही है कि यहां पर यह पूरी आर्टिफीशियल लेक है पूरे पार्क में यह घूम के आती है और इसके आसपास लेक के दोनों तरफ साइक्लिंग ट्रैक बना हुआ है और पैदल चलने वाला ट्रैक भी बना हुआ है शायद ग्राउंड बाटर निकाल के उसमें फेक रहे हैं तो यह पानी भरा हुआ यह बहुत ही किलीन और यहां पर किसी का भी जाना अलाव नहीं है क्योंकि यह जो लेख है वो बहुत गहरी बनी हुई है और उसके अलाबा अगर जाना एलाओ कर देंगे तो लोग उसमें कच्रा फेकने लग जाते हैं है यह हमारी दन नोकडी है और इसके अगे से ज़ime sociology को बंद करके रख हुएए इस पेडल जो गोला वालो उसे तो जांते हैं पैडल यार यह क्या बात हुई यहां से साइकलिंग ट्रैक बंद कर रखा है और गाड़ी चल रही है मतलब कोई और रास्ता भी इसका है चलो चलते हैं उसी रास्ते पे पैदल क्यों जाना साइकल यहां कोई छोड़के अगर कोई ले गया तो फाइन इसका देना पड़ जाएगा यह जो साइकल मैंने ली है इसका चार्ज है 50 रोपाई एक घंटे का और उसके बाद अगर आप जमा करते हैं तो आपको एक्स्टा पचास रोपाई देना होगा या तो आप दो गंटे बाद दी दीजी आफिर 50 रुपाय एक्स आपको देने होगा, तो साइकल देने के लिए यह 100 रुपाय जमा करा लेते हैं, 50 रुपाय सेक्यूर्टी में नहीं हो जाती है, और उसके साथ एक आइडी पुरूफ भी ले लेते हैं कोई, तो ID कार्ड भी एक मैंने अपना दे दिया है धन्नो को लिटा दिया है आराम करने देते हैं थोड़ा सा और हम चलते हैं अभी जंडे की तरफ यह जंडा इतना उचा है कि फ्लेम में तो नहीं आ रहा है और यहाँ से जाने पर काफी दूर है और साइकल को भी मैंने पीछे छोड़ दिया तो साइकल काफी ड़ लग रहा कि कहीं को उठा न ले जाए अभी उठाते अपनी धन्नों को फरसे और एक यह पूरा राउंड लेकर इस जगह से होते हुए लेक के उस तरफ से चलते आगे की तरफ और मेरे धन्नों कैसी है यह ऐसे सिटिंग के लिए को जगह बनी हुए है जो लोग फैली के साथ आते हैं और यहां पर बैठ कर अपना कुछ डिसकसन कर रहे हैं कही लोग आते हैं और कुछ लोग जो पिकनिक के लिए आते हैं अपना खाना वगारा लेने आते हैं तो लोग यहां पर बैठके खाते है मेरी जी दंडो है मेरे हाइट के साफ सी बहुत चोटी है तो दन्नों को राइड करने में मज़या नहीं आ रहा है और यह पीछी बैड्मिंटन ग्राउंड है जहां पर कोई कोच है तो वो कुछ बच्चों को ट्रेनिंग वगरा कुछ करवा रहे हैं कुछ सिखा रहे हैं यह बसंती मुझे दे दे ठाकूर पिछले एक घंटे से मैं इस पार्क में साइकल चला रहा हूँ और अब मुझे नहीं पता कि मैं किस जगाए पे हूँ और यह पार्क कहा है और इतना बड़ा और मैं किस एरिया में आ गया हूँ कि यहां आने के बाद यह रोड भी खतम हो जा रही है कि यह बस होकी ग्राउंड है यह बास्केट वाल ग्राउंड है यही सब यहां पर है और दूर दूर तक इस पार्क का कोई भी मैप नहीं दिख रहा है संसेट हो गया है और यहां का जो भीव है वो बहुत ही शानदार है जाने का मन तो नहीं हो रहा है लेकिन धन्नो है न यह धन्नो को घर जाना है क्योंकि शाम होने वाली है चले धन्नो इन आ हो रहा है क्लिक करना पानी मचलिया भी जहां लोग जिने दाना दे रहे हैं और वो बाहर आ जाती है अब यह जाड़े पांच हो गया है साइकल देने का है मोगे जाके साइकल देते हैं खड़ी होगी हमारी प्यारी धन्यूव इस यह जर्ड़े पार्क पूरी तक निया जब गया है और यह यह जड़िए लिगक्राइब इस खड़े देने वाल विट्व साम का छे बच्के दस मिनट हो गया है और लगबग यह पार्क पूरी तरह पूर्ड़ तो लोग चले गए हैं तो साथ वज़े तक यह पार खुला रहेगा तो साथ वज़े तक तो मैं यहाँ पर घूमता ही हूँ अपने अब गूम रहे हैं मैंने गुपाया था गाने तो यहां काभी अच्छे पले कर रहे हैं लेकिन कुछ देर ही और सूंसकते हैं क्योंकि साथ वज़ने वाला है और यह पार का भी बंद होने वाला है सच कहूं तो यहां पर कोई ने वचा हुआ है मैं हूँ और बगल में एक गार्ड है आंका और इसको कोई दिखने रहा है पीछे कोई बैठी हूई है अबस बहुत ते आई गई आदें मगरे से बाद तुहीं आना प्रॉज गया हो और गार्ड है सीटी मारमार के सब को जाने के लिए बोल रहे हैं जाए को बहुत बादे बोरी पार को खाली कराने में कि दिन में आप नहीं जब इसको पूरा गूम सकते तो रात में आप क्या ही देखिए जिए कि कहां कौन है कुछ पता ही ज़े ले गया और मेरा यह ब्लॉग भी और मॉफ्ट कम्प्लीट हो गया है जाता हूं बाहर की तरफ यह गेट नमबर दू है यहीं से मैंने एंट्री की थी और यहीं से मैं एक्जिट भी कर रहा हूं तो ऐसा कुछ ही पार्क था और यह वहीं बाहर का सीम फिर से अगया यह सोबर पहले चल रहा था लिकिना भी बंद कर दिया गया है और यह दोनों साइट टैंक खड़े हुए इस वीडियो में फिलाल के लिए इतना ही आशा करता हूं कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा अगर बीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर करें शेयर करें अपने सभी दोस्तों के साथ ताकि यह वीडियो पूरी दुनिया को पता चल सके कि एस या का सबसे बड़ा पार्क जो है वह इंडिया में है और वो भी इंडिया के उत्तर प्रदेस की हुआ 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 है